पाकिस्तान बनने के बाद जब म्यूजिक और फिल्म इंडस्ट्री की शुरुआत हुई तो इंडस्ट्री को अपने पाउँ पर खड़ा करने और पडोसी मुलक भारत का म्यूजिक में मुकाबला करने में मसूद राना जिनका इश्मार पकिस्तान के अजीम गुलकारों में होता है जिनुने सेंक्रो यादगार गीद गाए जो आज भी बहुत शौप से सुने जाते हैं मसूद राना को पकिस्तानी मुहमद रफी भी कहा जाता था रफी साब बहुत बड़े सिंगर थे इसमें कोई शक नहीं लेकिन उनका मुकाम अपना था और मसूद राना साब की जगा अपनी तो बजाए मुहमद रफी कहने के मसूद राना ही कहना बेतर है आज की हमारी वीडियो मसूद राना साब की जात्ती जिनकी समेथ फनी सफर के मतलिक होगी कैसे इस फील्ड में आई कहां से तालुक था कैसे कामियाबी हासल हुई और कैसे जवानी में अच्छानक इस दुनिया से रुकसत हो गए और कौन-कौन से मशूर गीत जो आज भी कानों में रस खोलते है मसूद राना साब की अवास में है मसूद राना जिनका असल और पूरा नाम चौदरी मसूद एहमद राना था जो चौदरी अली एहमद राना के घर पैदा हुए ये एक जम्निदार घराना था अबा उजदात का तालुक हिंदुस्तान पंजाब के जिला जिलंदर से था तक्सीमे हिंद के वक्त फैमिली के हमरा मीरपूर खास सिंध आकर बस गए मगर मसूद राना की पदाईश हिंदुस्तान में 1938 को हुई ताली मीरपूर खास सिंध से हासल की ये राजपूर घराना था जिसका मुसीकी से दूर दूर तक कोई तालुक नहीं था मसूद राना को बच्पन ही से गुलकारी का शोक था और हिरान कुन बात ये है कि मसूद राना ने गुलकारी में बकाईदा कोई भी तालीमों तर्मियत नहीं ली गुलुकारी का सिर्फ शोक था और इसी शोक को लिए खुद ही हैदराबाद रेडियो स्टेशन पहुंच गए वालत की जानब से मुखालफत की गई क्योंकि राजपूत खानदान में कोई भी इस से पहले इस फिल्ल में नहीं था उन्होंने मुखालफत की परवा किये बगार अपने फनी सफर का अगास 1955 को बकाइदा रेडियो स्टेशन हैदराबाद से किया छे सार रेडियो पाकस्तान से वबस्ता रहे और रेडियो पाकस्तान में रहते हुए एक म्यूजिक ग्रूब बनाया जिसमें इनकलाब जो 27 एप्रल को रिलीस हुई ये पहली फिल्म थे जिसमें मसूद राना ने प्लेबेक सिंगिंग की मगर अफसोच ये फिल्म कामयाब न हो सकी फिर इसी साल दूसरी फिल्म बनजारा जो 14 स्टंबर 1962 को रिलीस हुई और सूपर हिट हो गई इस फिल्म से मसूद राना के अरूज के दोर का अखास हुआ क्योंकि ये फिल्म कामयाब हो गई थी और मसूद राना को पकसानी रफिक कहा जाने लगा इसके डिरेक्टर हसन तार्क थे मसूद राना के आवाज में एक क्वालिटी ये थी कि वो हाई पिच और लोर पिच दोनों पर बहुत अच्छा गाले थे और इसी खूबी के वज़े से पकसानी फिल्म मेकर्स ने मसूद राना के आवाज को सिलेक्ट करना शुरू कर दिया 1964 की पंजाबी फिल्म डाची जिसका एक गाना बहुत सूपर हिट हुआ जिसके बोल थे टांगे वाला खेर मंगदा ये गाना मसूद राना की आवाज में था जो लाला सुदीर पर फिल्माया गया था 1966 की पंजाबी फिल्म भर्या मिला ये भी एक मास्टर पीस था इस फिल्म का गीदी बहुत मशूर हुआ जिसके बोल थे आशकां तो सोना मुकडा लकोन लई सजनाने बुहे अगे चिकताने लई पूर चंद फिल्म में कामयाब गुलकारी के बदोलत मसूद राना की आवाज को पंजाबी फिल्मों की ज़रूरत समझा जाने लगा और फिर इसी आवाज ने मुसलसल चार दहाईया पकिस्ताने फिल्म एंडर्शी पर राज किया मसूद राना का ये रिकॉर्ड था कि अब तक वो पकिस्ताने फिल्मों में सबसे ज़्यादा सौंग गाने वाले सिंगर थे उन्हें 650 से ज़्याद पकिस्ताने फिल्मों के लिए एक हजार से भी ज़्यादा गीत रिकॉर्ड करवाए काम्याबी का अंदाजा इस बात से लगा ले कि अपने दोर में पकिस्तान के हर पंजाबी फिल्म का तीसरा गाना मसूद राना की आवाज में होता था बहुत बड़े-बड़े सिंगर मेहंदी हसन, सलीम रजा, अनायत हुसन भट्टी, एहमद रुष्दी और अखलाग एहमद इन तमाम सिंगर्स के बावजूद मसूद राना की आवाज में ज्यादा गीत रिकॉर्ड अगर उनके गीतों के मतलिक तफसीलन बात की जाए तो ये बताना नमुम्किन है कि उनने कौन-कौन से गीत गाए और कौन-कौन से गीत सूपर हिट हुए 1966 में एक उर्दू फिल्म रिलीज हुई जिसका नाम था हम राही जो के अपने वक्त की सूपर हिट म्यूजिकल हुबलवतनी और हिस्ट्री पर मबने फिल्म थी इस फिल्म में साथ गीत थे और तमाम के तमाम गीत मसूद राना की आवाज में रिकॉर्ड हुए आप एक बहुत बड़े और अजीम सिंगर थे गीतों के सासथ बहुत बड़ी तदाद में मिली नगमे भी गाए जिनमें एक नगमा 1965 की जंग पर चलाया गया वो मसूद राना और गुलकार शोकत अले की आवाज में था साथियो मुझाहिदो जाग उठा है सारा वतन अगर बात की जाए मसूद राना साब के चन्द मशूर गीतों के जो हमें पसंद है जिनमें हैं तुम ही हो मेहबूब मेरे मैं क्यों न तुम से प्यार करूँ इस फिल्म का नाम था आइना फिल्म हम राही की एक नाज शरीफ जो आपकी आवास में थी करम की एक नजर हम पर खुदाया यार्सूल अल्हु अल्हु वालिवसलम फिल्म चांद और चांदनी तेरी याद आ गई गम खुशी में ढल गई फिल्म दिल मेरा धरकन तेरी जूम ऐ दिल मेरा जाने बहार आएगा पकिस्तिनी फिल्म मैगजीन की वेब साइट पर मसूद राना साब को उनकी 25 वी बरसी पर बहुत उम्दा और काबले तरी तरीके से खराज तहसीन पेश किया गया जिसमें उन तमाम साथी फनकारों का जिकर किया गया जिनने मसूद राना साब के साथ काम किया और अब तक उनके मुतलिक 136 मजामीन लिखे गए जो के एक मुन्फरत और बहुत बड़ा खराजय तहसीन है जिसकी मिसाल नहीं मिलती उनी के मजमून में से चंद लाइने नकल करते हुए मसूद राना पकस्तानी फिल्मी तारीख के सबसे बेहतरीन आल डांडों गुलकार थे जो हर रंग, हर अंग और हर डंग में गाते थे यही वज़ा थे कि वो पकस्तान के वहद गुलकार थे जो 1962 में अपनी पहली फिल्म से लेकर 1995 में अपने इंतकाल तक फिल्मी गायकी की ज़रूरत बने रहे और इन 34 बरसों में एक साल भी ऐसा नहीं गुजरा जब उनकी बतोर गुलकार कोई फिल्म रिलीस ना हुई हो अपने इस तवील फिल्मी कैरियर में उनने सबसे ज़्यादा फिल्मों में सबसे ज़्यादा गेत रिकॉर्ड करवाए वो वहद गुलकार थे जो बयक वग उर्दू और पंजाबी फिल्मों के ज़रूरत थी मसूद रना ही को फिल्मों के असल गीतों यानि टाइटल और थीम सौंग गाने पर मुकमल अजारादारी हासल थी आपकी इनी खुदादास सलाहितों की वज़ा से पकिस्तानी मुहमद रफी भी कहा जाता था और उस दोर में कहा जाता था कि बरसगीर में दो ही मुकमल फिल्मी गुलकार हैं हिंदुस्तान में मुहमद रफी और पकिस्तान में मसूद रना मसूध नानन चंद पकस्तानी फिल्मों में अदाकारी भी की लेकिन वो बतोर अदाकार कामियाब ना हो सके बहुत सारी फिल्मों में ऐज़े गेस्ट भी अपेर होते रहे उनको एक मुन्फरत एजाज ये भी हासल रहा कि उनके गी जो ऐसे फिल्मी हीरो पर फिल्माये गए जिनके बाद उनी हीरो के बेटे जब फिल्म एंडर्श्टी में आए फिर उनी के उपर आप ही की आवास में गीत रिकौर्ड करवाए गए मसाल के तोर पकस्तने दलीब कुमार अकमल साथ के लिए आपने गाने काई और फिर उनके बेटे शेहबाज अकमल के लिए भी आपकी आवास को चुना गया इस तरह सुल्तान रही के बेटे हैदर सुल्तान और मनवर जरीव के बेटे फैसल मनवर जरीव मसूद राना 1962 से लेकर 1995 तक यानि अपने आखरी वक्त तक पकस्तानी फिल्मों के ज़रूत बने रही पिर ऐसा दिन भी आया जब पकस्तानी फिल्म एंडर्शी पर अपनी पूरी आबोताब से चमकने वाला ये रोशन स्तारा अचानक इस दुनिया से रुकसत हो गया चार अक्तूबर 1995 का सूरज अपने वक्त के इस अजीम गुलकार की मौत का परवाना लेकर आया यकीनन मौत का वक्त और जगा मतयन है और मसूद राना की मौत का वक्त ऐसे वक्त में लिखा गया कि उनको सबनने का मौका भी नहीं मिला चार अक्तूबर 1995 को अपने दोस्तों के हमरा बज़रिया ट्रेन लाहूर से साथकाबाद जा रहे थे कि रास्ते में अच्छानक तबियत खराब हो गई और बहुत बेहानक हाट अटेक हुआ अटेक इसकदर शदीद था कि मौके पर ही अपने खाल के हकी किसे जा मिले युँ पकिस्तान का ये अजीम गुलकार किसी भी मोहताजगी और किसी पर भी बोज़ बने बगएर अपने अरूज पर ही इस दुनिया फानी से रुकसत हो गया आपको करीम ब्रोक कब्रस्तान लहोर में सपुर्देखा कर दिया गया दोस्तों एक बार सुरह फात्या और तीन बार सुरह इखलास पढ़कर मरहुम चोधरी मसूद एहमद राना को बख्छ दे अल्ला पाक उनको जन्नतुल फिर्दोस में आला मुकाम अता फरमाए अगर आपकस्तान के दीगर नामवर फनकारों के मतलिक जानना चाहते हैं तो इसी वीडियो की डिस्क्रेप्शन में पकस्तानी एक्टरस बैगराफिक के नाम से प्ले लिस्ट का लिंग मिल जाएगा जिस पर क्लिक करके आप पकस्तान के सैंकडों फनकारों के मतलिक जान सकते हैं इस वक्त स्क्रीन पर आप जो थमनिल देख रहे हैं वो तमाम वीडियोस हमारे इसी चैनल से अपलोड हुई है और ये तमाम वीडियोस उसी प्ले लिस्ट में मुझूद है जिसको लास्मी विजट कीजेगा मिलते हैं बहुत जल्द एक अच्छी और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा अल्ला हाफीज